जब भी बाजी लगाईए दिल और दिमाग में ये जरूर सोचिए कि बात पैसों की है या रिस्तों की नमस्कार दोस्तों, रेडर्स बुक्षाम में आपका फिर से स्वागत है अमीर बनने का मतलब ये नहीं होता है कि आप इमोशनलेस हो जाएं अमीर बनने का मतलब ये नहीं होता है कि आप अपने रिस्तों को छोड़ दे अमीर बनने का ये मतलब नहीं होता है कि 24 गंटे आप सिर्फ फाइदा उठाने की बात सोचें अमीरी तो एक सोच है रावर्टी कियो साकी बहुत ही खोबशूरत अपना एक इंसिडेंट से एर करते हैं कि उनके जो पूर डैड थे जो की एक स्कूल में पढ़ाते थे उन्होंने बहुत महनत करके पाई-पाई जोड़के एक घर बनाया था जिसे वो हमेशा यह कहते थे कि यह मेरी संपत्ती है रावर्टी कियो साकी जब अपने रिच डैड के संगत में आए तब उन्होंने जाना कि संपत्ती और दायत में डिफ्रेंस क्या है एसेट्स और लाइबिल्टी में क्या है और तब हमेशा अपने डैड को बोलते डैड ये जो आपने लिया है ये आपका एसेट्स नहीं ये आपकी लाइबिल्टी है और इस बात पर दोनों घंटों बहस किया करते थे और लाइबिल्टी और एसेट्स के कॉंसेट्ट को समझाने के लिए वो उन्हें वही सारी बाते करते हैं जैसे कि एसेट्स वो होता है जो हमें काम देता है जिस पर आपको और खर्च नहीं करना होता है और लाइबिल्टी वो है जिसमें 75 तरह के खर्च होते हैं हर महीने हर हपते हर दिन कुछ न कुछ आपकी जेब से जाही रहा होता है आगे रॉबर्ट टीक्यो साकी कह अपने दिल से कह रहे हैं क्योंकि किसी के लिए भी अपना घर बनाना सबसे बड़ा सपना होता है और इसलिए वो उसमें पैसे लगाते हैं अपने घर का मालिक होने से ज़्यादा अच्छा कुछ भी महसूस नहीं होता है पर दिल और दिमाग के बीच लिएबिल्टीज और एसर्स के कॉंसेप्ट को समझाने के लिए रावर्टी कियो साकी एक और बात कहते हैं वो इस तरह से समझाते हैं कि मान लीजिए वो और उनकी पतनी एक बड़ा सा घर खरीदते हैं तो होगा क्या कि उसमें उनकी बहुत सारी पैसे खर्श हो जाएंगे जो कि सायद फिजूल ही हो माना कि इस बात से लोग सैमत नहीं होंगे एग्री नहीं होंगे क्योंकि घर एक भावनात्मक चीज है इमोशन है इमोशन हमेंसे दिमाग पर भारी पड़ता है जब भी लोग दिल से सोचते हैं तो दिमाग की बातें उन्हें गलत लगती है पर फिर रॉबर्ट टी क्योशा की आगे एक्स्प्लेन करते हैं कि वो सही कैसे हैं और एक घर एसर्स क्यों नहीं है वो कहते हैं कि जब घर की बात आती है तो ये मैं बताना चाहता हूँ कि ज़्यादा तर लोग उस घर की कीमत चुकाने के लिए जिन्दगी बर काम करते हैं ज़्यादा तर लोग एक घर खरेगने के कुछ सालों बाद दूसरा घर खरेगते हैं और हर बार पहले मकान के लिए जो कर्ज वो लेते हैं उस पर उनके पास फिर से 30 साल का नया कर्ज आ जाता है हालंकि लोगों को मोडेज पेमेंड के वैज के लिए टैक्स में छोट मिलती हैं पर वो अपने दीकर खर्चों के लिए टैक्स के बाद मिलने वाले रुपयों का उपयोग करते हैं अपनी मोडेज पूरी तरह से चुकाने के बाद भी प्रोपरिटी टैक्स बहुत बढ़ गया था उनकी ममी टैडी को ये बात सुनकर बहुत धक्का लगा जब उनके घर का प्रोपरिटी टैक्स 1000 डालर परतिमाह तक पहुँच गया था और ये तब हुआ था जब वो रिटायर हो चुके थे 1000 डालर बहुत बड़ी रकम होती है अगर हम उसको इंडियन करन्सी में चिक करे तो साइज 70 या 80 हजार रुपय है साइज उससे भी जाला और ये तब हुआ था जब वो रिटायर होए थे इस बड़ोत्री से उनका रिटायर्मेंट के बाद का बजट जो है वो बिगड गया था और उन्हें अपना वो मकान छोड़ना पड़ा अच्छा एक और मिथ है कि घर की कीमत जो है वो हमेशा बढ़ती रहती है ऐसा नहीं है बहुत सारे ऐसे लोग हैं उन्होंने करज लेके घर खरीदा और वो घर जितने में खरीदा आज उसकी कीमत आज आधे से भी कम है इन सब नुक्सानों से उपर सबसे बड़ा नुक्सान क्या है पता है आपका लिक्विट कैस वो लिक्विट कैस जो की सही जगह पर लग सकती है ता वो घर में फस गया अगर आपका सारा पैसा मकान में फसा रहता है तो वो आपको जादा कड़ी मेहनत करनी पड़ती है ताकि आपका खर्चा चलता रहे इस दोरान आपके संपत्ती वाले कालम में कोई बढ़ोतरी नहीं होती मतलब आपको एसर्ट्स नहीं बना पाते अगर एक यंग पति-पत्नी यंग कपल्स शुरुवात में अपना पैसा अपनी एसर्ट्स वाले कालम में लगाए तो उनके आगे के साल आराम से गुजरेंगे खास कर उस समय जब वो बच्चों को कालेज में भेजेंगे इस दोरान अपनी संपत्ती भी बढ़ जाएगी और उनके खर्चे भी आराम से चलते रहेंगे तो अगर कम सब्दों में समझें तो ये की घर खरीदने का फैसला जो है ना वो बहुत ही खर्चीला होता है इसके बजाए बहतर यही होगा कि जल्दी ही इन्वेस्टमेंट प्रोटोफोलियो बना लिया जाए देखिए घर खरीदने का आसर किसी भी आदमी पर तीन तरह से पड़ता है पहला समय की बरबादी क्योंकि इस पूरे दोरां दूसरी संपत्यों का मुल्ले मिल चुका होता है एक्ष्ट्रा पोंजी की बरबादी एक्ष्ट्रा पैसो की बरबादी जिसे दुवारा निमेश किया जा सकता है कि घर खरेदने के बाद आपको घर से सीधे जुड़े खर्च उठाने पड़ते हैं तीसरा सिच्छा की बरबादी अक्सर ऐसा होता है कि हम मानते हैं कि उनकी जो एसर्ट्स वाले कालम में संपत्ती वाले कालम में उनका घर बचत और रिटार्रमेंट प्लान आते हैं अब क्योंकि उनके पास इन्वेस्ट करने के लिए पैसा नहीं है वो बिल्कुल भी इन्वेस्ट नहीं कर पाते हैं इस कारण उन्हें इन्वेस्टमेंट का अनुभा उन्हें कभी मिल ही नहीं नहीं पाता जादा तर लोग कभी भी एक समझदार इन्वेस्टर नहीं बन पाते हैं पर सबसे बढ़िया इन्वेस्टमेंट अक्सर सबसे पहले समझदार इन्वेस्टर को बेचे जाते हैं जो बाद में उन्हें जादा दामों पर सुरच्छित रहने वाले लोगों को बेचते हैं उन लोगों को बेचते हैं जो रिस्क नहीं उठाना चाहते हैं तो रॉबर्ट का खर्च चलाने के लिए जिन्दगी भर मेहनत करते रहे उनके खर्च हमेशा उनकी आंदनी से जादा होते थे और रोबर्ट कियोसाकी यहाँ पर अपनी बात बहुत ही अच्छी तरीके से समझाना चाहते हैं कि अगर आप इंडिपेंडेंट बनना चाहते हैं अमीर बनना च तो इसी के साथ अब आगे बढ़ते हूं नेक्स्ट चैप्टर की तरह